हेलो बच्चो तो आज हम बात करते हैं modern periodic table ठीक है बच्चो क्या बात करेंगे हम modern periodic table ठीक है modern periodic table से जानने से पहले उसके पास जाने से पहले तुक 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 गाड़ी आगे बढ़ाने से पहले हम पढ़ेंगे कि 10th 9th class में हम क्या पढ़कर आए हम क् सिख कर रहे हैं elements के बारी मैं आपको पता ही होगा जितनी पर चोटे छोटे एलिमेंट्स ठीक है उधीस नहीं देख सकते हैं वह सब maykroscopic होते हैं ठीक है macroscopic होने के वदे से हम उने राइस से नहीं देख सकते हैं किनको elements को उन्हें उन elements को क्या बोलते हैं atom बोलते हैं और क्या बोला जाते हैं molecules ठीक है atom molecule में ज्यादा difference नहीं है तो please कोई भी confuse मत हुएगा atom यानी अनू और molecule यानी कण ठीक है अनू और में ज्यादा अंतर नहीं होता है ठीक है अनू और molecule यानी कण में atom और molecule में ज्यादा difference नहीं होता है दोनों को यह हम नेगड़ आइस से नहीं देख सकते लेकिन एक बात याद करने की और समझने की जरूरी है वह यह कि compound क्या होता है compound यानि योग योग क्या होता है जो दो atom से मिलकर बने उसको क्या बोला जाता है योग क्या बोलते है योग हमारा दो एटम से मिलकर बनता है यानि दो मोलेक्यूल मिलकर यानि दो अडू मिलकर क्या बनाते है योग यह दोनों मिलकर यानि योग करेंगे योग यानि ऐसे मेल करेंगे तो यह क्या बनाएंगे compound क्या बनेंगे compound ठीक है अब product product क्या बनाता है reactant product में क्या होते है atoms होते है molecules होते है यह दोनों fuse होते है यानि कि मिलते है इन दोनों को मिलाया जाता है mix किया जाता है तो जाके हमारा product बनता है यानि उत्पाद बनता है ठीक है अभी करिया से क्या बनेगा उत्पाद ठीक है तो ये शैसन जो है ये बच्चों के लिए हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए भी है और इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए वी तो मैं आपको बता रही थी कि atom और molecules में क्या difference है अब तो आपको अच्छे समझ में आ गया होगा तो अब हम बात करते हैं हम में टॉपिक पे modern प्रिडिक टेबल पे कि मैं उसमें क्या पढ़ाने वाली थी देखे बच्छों आप जो पढ़कर आएं है 9-10 में क्या पढ़कर आएं है तत को मैंने आपको बता दिया कि क्या होता है ठीक है तो 9-10 में हमने पढ़ा था 10th क्लास में basically हम पढ़ते हैं आगे चलकर atoms के बारे में पढ़ते हैं एक अच्छा खासा नेया चैप्टर है 10th क्लास क्लोरीन आर्गोन ठीक है इस तरीके से होते हैं 20 elements दिये गये हैं कोई मना मत करिएगा आपकी बुख में यह नहीं है अपकी बुख में है अपको पढ़ना है 20 elements है क्या है 20 elements और 20 elements किस तरीके से हैं hydrogen helium, lithium, baron, carbon, nitrogen, oxygen, sulfur, phosphorus, chlorine, argon, sodium, potassium, calcium कुछ इस तरीके से दिया गया है तो आप प्लीज उसको पढ़िए प्लीज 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 यह आपको अगर आप चार बर पांच बर उसे पढ़ेंगे ना तो आपको याद हो जाएगा ठीक है चार से पांच बार पढ़ना है उससे जादा भी पढ़िए जितक किसी चीज को बोलेंगे न आपको याद नहीं होगा और लड़िक्या तो भई डेफिनेटली परफेक्ट होती है रटने में तो यह ठीक है हां तो मैं आपको बढ़ पढ़ा रही थी कि हाइड्रोजन हीलियम लीथियम बैरीलियम बोरोन यह सब क्या है यह सब मैडिकल कोर्स लिया है फिननमेडिकल लिया है कैमिस्ट्री उसमें कंपल्सरी होती है थीक है यह सब भी आपको पता होना चाहिए थीक है इधेन यानि वन कारबन आटम मिथेन यानि-4 गॉत्त होते हैं औल प्रोपेन यानि-3 कारबन एटम ठीक है? अच्छ तो हम बात करेे थे किसी? एटमस की, ठीक है? तो हम periodic table में atoms पढ़ेंगे, दिखे, atoms मैंने अपको screen पर दिया है, modern periodic table हमारे screen पर है, क्या है? देखे, आपके first group में आपको दिया गया है लाएंस से, ठीक है? क्या क्या दिया है पढ़िए मेरे साथ हाइडरोजिन लीथियम इस तरीके से जा रहे है और अगर आपकी लाइन अगर ऐसे जा रही है तो वो क्या है अगर वन उपर से नीचे आ रहे हैं तो वो गुरूप है इस खुझ पिलींगे सब्सक्राइब हुआ है सब्सक्राइब है और बहुत ढ़िए पहला और दूसरा गुरूप ये अलकली मैटल्स होते हैं कैसे मैटल्स होते हैं अलकली मैटल्स तरी आपको ऐसे याद करना है S-Block, D-Block, P-Block कैसे याद करेंगे S-Block, S-Block ये है, P-Block बीच का, D-Block इधर का और नीचे साइड में जो लहर रहा है न हवा में टेर रहा है यू यू करके तो वो है F-Block, वो कुन सा है F-Block, F-Block होता है आपका लैंथेनोइट्स और एक्टिनोइट्स कौन से होते हैं लैंथेनोइट्स और एक्टिनोइट्स , एक्टिनोइट्स こुन क्या बोलते हैं, लैंथेनोइट्स और एक्टिनोइट्स, ठीक है तो अब हम पढ़ रहे हैं basically पिरिडिक टेबल को कैसे याद कर जाए दो ब्लॉक को क्या बोले जाएगा का S block Beach के जो 5 block है उसको P B block or side के 6 block को क्या बूलेंगे F P block और नीचे के blocks को क्या बूलेंगे F block ठीक है नीचे 2 blocks है उसको क्या बूलेंगे F block और यह जो F block यह आप कैसे है row में है यह periods में है ठीक है और बाकी सारे आपके किसमें है बताएए बाकी सारे किसके में ही ग्रूप में श्ट इंग अपका और शेक slaves होता है और सिखend गुरूप आपका ऐलके लाइन हुद मेटल किसक्ञ और!.. आपको स्क्रीन पर डोट डोट दिखाई दे रहा है इस तरीके से डोट डोट बना हुआ है इस डोट डोट बना रखा है यह है आपका मैटलोइट्स यह क्या है मैटलोइट्स ठीक है मैटलोइट्स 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 ठीक है अब हम मैं आपको बताती हूं कि मैटल पर यह वह बोरोन सिलिकॉन जर्मेनियम यह सब क्या है मेटलोड से उगधातु है ठीक है एलकली मेटल्स होते हैं इंदी में शारी धातु कों से शारी धातु लीधियम वाले जो पापको नज़र आ यह चाहरी जातू क्या है यह चाहरी जातू थिक रखց भाये कर्षा पहते हैं, अब क्छोब समस्य उपनेंगे robotics वे अदिन the Smith में चाहं व्हरुत है यह ईत्री ये सरी चीलियुम πर पर thumbnail दीजिएउ communist मैं आपको शो नहीं कर सकते हुं स्क्रीन पे गैस को शो कर सकते हूं रहे हैं कि यह अब नेक्स मैं afe आपको शो कर रहे हूं Magnesium Magnesium डेकर कैसा है देख आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा you can see okay guys next is calcium calcium भी देख सकते हैं silver के फॉर्म में नजर आ रहा है कि strontium डेखे strontium कैसा दिख रहे आपको अद्रक टैपो अद्रक नहीं है भी नम्मब्र क्या है और ये भी लिखा जाता है इंका सीय स्टॉंटियम का सार बैरियम बीए और अटमिकन नम्बर क्या है 56 तेक्ष रेडियम रेडियम आपको दिख रहा है कैसा है लकडी जयासा दिख तो वैसा ही रहा है लेकिन ऐसा होता नहीं है यह जिस्ट रिमेंबराइज करने के लिए आपको बतारी हो मैं टिप दे रही हूं है और इसका अट्विक नमबर 85 88 होता है ठीक है रेंडियम का नेम क्या है हम रेंडियम को कह लिखते हैं आ रही है कि स्क्रीन पे तो यह सब क्या है यह सब इसके अट्मिक नमबर है ठीक है इसके यहिं नमबर है यही ठीक है वह सब यह Gör ईकुड़ समें इसको पर लिखने लेंइंगे अपनी कापी इसको लिखेंगे इसे कर्के नीचे की तरफ लिखेंगे तो अपने प्ने तरीका होता है लिखने वैसे atomic mass उपर लिखा जाता है और atomic number नीचे इस बात को भी ध्यान रखेगा बच्चो ठीक है अब मैं आपको बताती हूं कि atom क्या होता है ठीक है उसके अंदर कितने electrons होते हैं कितने electrons revolve करते हैं कितने electrons lose करते हैं कितने gain करते हैं यह सब मैं आपको बताने वाली हूं क्योंकि मैं बोर्ड का यूज नहीं कर रही हूं भी तो मैं आपको कॉपी पर ही similar बता देती हूं देखे वो atom का structure कुछ इस तरीके से होता है ठीक है गोल circle दिया गया है इस तरीके से scientist ते दिया है किस्ते दिया है बोर्ड ने बोर के spelling लिखे बी ओ एच आर ठीक है चाहे बच्चा हिंडी मेडियम का है या इंग्लिश मेडियम का है उसके लिए बहुत जरूरी है समझता कि बोर्ड ने यह atom का model दिया है model है यह एक तरह का ताकि हम समझ पाए कि atom होता कैसे कैसे दिखता है विजिबल कैसा होता है तो उसको समझने के लिए बोर्ड मोडल हमें पढ़ना जरूरी है ठीक है तो बोर्ड मोडल में बीच का जो पार्ट होता है उसे क्या बोलते है नूकलियस विद्धु आपको नजरा रहा है यह कह है नूकलियस ठीक है कि शायद उल्टा दिख रहा है उल्टा तो आप ही लिखिये कि मैं बस बता ले देते हूं बिंदी दो उल्टी नहीं होंगी जैसे प्रिथवी के एर्थ के अरॉंड प्रिथवी के चारोर कब दो पैसे ही मोडल अन्पिर को अप्सकर ब लगाते हैं अब सूझे fingerprint Crime वायर गधार के सब्सक्राइक कब एक बड़ी है ओसके चारों भगल लड़के बाइब चला रहे हैं पीर क्योंकि वह लड़की सुंदर है अब सुंदर भी ना भी न लोग तो चकल लगाएंगे क्या पता उसके पास पैसे हो क्या पता स्के पास आइसक्रीम हो वो से चीनना चाहें लिए टेक है कि तो इस तरीके से यहां पर एक और ऐसे model बनाया ठीक है एक और circle बनाया ये मैं circle क्यों बना रही हूँ मैं आपको ये भी बताऊंगी ठीक है तो nucleus बनाया ठीक है ये हमारा nucleus है nucleus के around एक circle बनाया इसके around जो हमने circle बनाया है इसमें कितने electron होंगे दो कितने electron हैं दो यहनि सोच ये कि earth के around जो orbit घूम रहा है वहाँ पर कितने orbit घूम रहे हैं दो उसके बाद कितने orbit घूमेंगे यानि कितने electron होंगे 8 कितने electron हैं 8 कितने होंगे 8 ठीक है ऐसे बनाया 8 ठीक है उसके बाद फिर से 8 मन नी भरा और लड़के आगे देख लो मतलब लड़की मान नेरी थी तो उसे पकड़ने के लिए और लड़के आगे ठीक है अब जो last shell बचेगी उसको उसमें कितने electron होंगे 2 कितने होंगे 2 तो कैसा होगा पहले होंगे 2 ऐसे लिखेंगे 2 8 8 2 ये pattern होता है 2 8 2 का ठीक है इस जो मैंने circle बनाया है इसको बोलते हैं shell ठीक है shell का around क्या गुम रहे है electrons रहना क्या गूम रहे है electrons ठीक है अगर ये येרךटरोंस है अपने-पने orbits पे गूमते है& अपने अपने shell पे गूमते है kg पहले होगे आपकवका kg ठीक है यह हैं आपकेशल, L-cell, M-cell और N-cell ठीक है अपनी नाम दे सकते हैं K-L-M-N ठीक है तो यहनी के में कितने एलेक्रों से गुमते हैं 2, L में 8, M में 8 और लास्ट में 2 ठीक है आ रहा है ना बच्चों को समझ में ठीक है तो इस तरीके से इसको समझ सकते हैं ठीक है अब मैं बात करी थी modern periodic table की यह तो मैंने आपको बेसिक सा समझाया यह आपको शायद आता भी होगा बहुत बच्चों को तो जिने नहीं आता था यह उनके लिए ठीक है इस तरीके से एक अटमिक नंबर को काउंट किया जाता है ठीक है अब जैसे कि सोडियम है सोडियम का अटमिक नंबर आपके प्रेडिक टेबल पर दे रखाए 11 क्या है 11 है ना तो इस नंबर किसके बराबर होता है अब उब कितने हो गए अब धियान से देखिए कितने लेक्ट्रों सोगए 2 तो पहले मतलब मैं लिखे हुए है और खुद बनाएगा दो है अरट है तो 10 हो गए ठीक है हुंए इक एक पाइक में बचा मुझा गुर जाएगा किसी आथ जाएगा यह किसी के साथ जोड़, यह से निकल जाएगा तिक अनी किसी के साथ हो जाएगा तो यह क्या कर रहा है तो जब कोई भी एक्टम लौस करता द है तो असके उपर को स्वार्सितिफ चाहर से ऊंज़ें में कैसे होते हैं तो भी love कर रहा है एक एलेक्ट्रों के इसा में कि पढ़ाते पढ़ाते में कितने आगे पहुंच गए पीछे पहुंच गए मुझे खुद भी नहीं पता चला क्यों कि मुझे आसा लगता है कि बच्चों को जब भी पढ़ाया जायना उन्हें A to Z से पढ़ाना चाहिए अब A to Z से मेरा मतलब यह नहीं है कि उन्हें A, B, C, D, E, F, G यह सब समझाया है यह सब पढ़ाया रटा लगाया नहीं I mean to say कि उन्हें को basic basic चीजे ना उनके दिमाग में चलती रहने चाहिए उन्हें concept clear होता रहना चाहिए ता कि वह कोई भी चीज को easily capture कर पाएं अब आगे चलके पढ़ेंगे drift velocity अपने physics में 11-12 में आकर तो इसमें कुछ कुछ पॉइंट आउट के जाते हैं कि मतलब imagine करो यहां पे positive charge यह negative charge यहां से मतलब zero work कर रहा है यहां पे zero work done है तो इस तरह के चीजे ना imaginable होते हैं तो वह सब हमें कब clear होगा कर ने खालडी से यहां पर सब्सक्राइब company इस तार्व करेंडे कि कर बन के पास किटने हैं तो इसे को सकता है नहीं किसी कोच पूर्स सकता है नहीं खिचल में पढ़छ थे टारी शहता यह नहीं होते हैं 14 कितने 14 आप इस तरीके से एक box बनाएगा ऐसे box बनाएगे ठीक है यहां पर लिखे s p d f इस तरीके से लिखे उसके निचे लिखे 2 6 10 14 ऐसे लिखेंगे ठीक है यह सब क्या है ब्लॉक्स हैं ठीक है कि कैसे modern predictable को define किया गया है इन ब्लॉक्स के according ठीक है आप देख रहे हैं कैसे दिया हुआ है p block कैसे दिया हुआ है d block और f block ठीक है आप देख सकते हैं ठीक है इतना तो आपको सबज में आई गया होगा ks block में 2 electrons होते है p में 6 d में 10 ठीक है f में 14 तो यह सभी electronic configuration लिखने में काम आते है atoms की ठीक है तो electronic configuration high level का है चाहूँ तो मैं आपको भी पढ़ा सकती हूँ कि कैसे हम 1s 2s 3s 4s ठीक है इस तरीके से लिखते हैं electronic configuration को ठीक है यह सब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो भी पढ़ाऊंगी ठीक है मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करिए और पढ़ते हैं गाजल मैं के साथ ठीक है तो दोस्तों मेरा नाम गाजल है मैं आपको जादा से जादा नॉलिज परवाइड करना चाहती हूँ क्योंकि मेरा पैशन ही है पढ़ाना ठीक है मेरा बहुत बहुत पैशन है कि मैं पढ़ाऊं मैं जादा से जादा बच्चों को पढ़ाऊं तो प्लीज सपोर्ट में एंड सब्स्राइब मैं चैनल तो लाइक मैं वीडियो और शेयर तो मिलेंगे नेक्स वीडियो के साथ